केयर टेकर प्रेसिडेंट जो है कि हमारा DSU प्रेसिडेंट तेडियस टिची और जनरल सेक्रेटरी <clears throat> समसुन टिची तारा को वो जो एनटी दिया है, 12 बजे तक समय दिया है, क्योंकि ये इसको हमारा जो AAPSU का जो फेडरल स्पीकर है आची मु जो हेडेड करके बहुत पहले से उनको लेटर दिया है। Sagalee news को thank you so much यहाँ समय देने के लिए। आपका माध्यम से हम लोग आज जो डिस्ट्रिक्ट स्टूडेंट यूनियन है जो Nyishi इनहेबिटेड एरिया में, तो उसका जो रिप्रेजेंटेशन जो हम लोग AAPSU प्रेसिडेंट को दे रहा है, दे चुका है, उसको थोड़ा सा इन्फॉर्म करना था व्यूअर्स को। तो ये ऐसा है कि हम लोग जो AAPSU प्रेसिडेंट को हम लोग रिप्रेजेंटेशन सबमिट किया है, ये स्पेशली जो टर्मिनेशन करने के लिए जो न्yishi ये जो बायलॉ जो बनाया था, तो हम लोग ANSU का जो बायलॉ बनाया था, तो उसमें हम लोग का ऊपर कुछ ह्यूमिलेट हुआ है। तो इस विषय में लेके हम लोग आपका मिस्टर Nabam Dodum जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट है, तो उसके बाद युरुम तामिन जो उसमें ड्राफ्टिंग चेयरमैन था, तो उसके बाद हेलिंग निमा ड्राफ्टिंग मेंबर था, और मिस्टर तिची संजय गरची वो जो है ड्राफ्टिंग वाइस चेयरमैन था, और लोकम एंड्रयू था जो जो कॉन्स्टिट्यूशन बायलॉ को पब्लिश किया था, और जो लिंगदुम क्योदा है जो इलेक्टोरल का जो चेयरमैन है, तो हम लोग का नाम को जो प्रिंट मिसप्रिंट किया, तो उसी का <clears throat> चलते हम लोग जो ये डिसीजन लिया है कि ये मेमोरेंडम हम लोग AAPSU प्रेसिडेंट को सबमिट किया है कि ये लोग को टर्मिनेशन करना है, जो AAPSU का जो प्राइमरी मेंबर्स है। जैसे कि आपका अभी ये लोग जो है, अगर ये जो चीज़ को अगर रिड्रेस नहीं करता है, तो कल हम लोग 12 बजे तक का समय दिया है, कल 12 बजे तक, 13 का जो 12 PM तक, तो उसके बाद अगर उसमें वो लोग रिड्रेस नहीं करता है तो 6 साल के लिए वो लोग को एनी AAPSU का जो एक्टिविटी में वो लोग को बैन किया जाएगा और वो लोग AAPSU का कुछ भी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, तो AAPSU का मेंबर ही नहीं रहेगा 6 साल तक ना। तो रीजन ये है कि हम लोग को क्या हुआ था कि 24 जुलाई को आपका जुबली हॉल देरा नातुंग गवर्नमेंट कॉलेज में क्या होता है कि उसमें सब मेजोरिटी जो पास किया जाता है कि इस बार जो आने वाला ANSU कॉन्फ्रेंस में, इलेक्शन में DSU को जो Nyishi इनहेबिटेड से जो बिलोंग करता है, जो Nyishi इनहेबिटेड एरिया का जो डिस्ट्रिक्ट स्टूडेंट यूनियन को 10 वोट देगा बोल के सब मिलके पास हुआ है। एक्चुअली ये हम लोग का डिमांड नहीं था, हम लोग का प्रपोजल नहीं था, तो उन लोग का ही प्रपोजल था कि Nyishi जो इनहेबिटेड एरिया में जो DSU होता है वो एक्टिवली फेडरल नहीं होने से भी इनडायरेक्ट फेडरल है ANSU का, तो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, कुछ भी इशू हो, मूवमेंट हो, तो उसी का हिसाब से वो लोग खुद डिसीजन लिया है कि Nyishi इनहेबिटेड एरिया का जो DSU को 10 डेलीगेट देगा बोल के, वोटिंग राइट ना, 10 मेंबर देगा बोल के। तो क्या होता है कि उसमें वो लोग प्रिंट कर लिया, तो उसके बाद लास्टली क्या होता है, वो टेम्परिंग करता है, किसी का किसी किसी के लिए, किसी इंडिविजुअल का फेवर में जाके वो लोग क्या करता है कि बायलॉ को टेम्परिंग करता है। तो प्रिंट आता है हम लोग को आ, वो लोग का जब इलेक्शन का जो समय आता है तब दो करके आता है, दस से दो करके आता है। तो वो लोग देता भी खुद है, हटाता भी खुद है। तो कहीं ना कहीं ये हम लोग को ह्यूमिलेशन फील हो रहा है और ये इंसल्ट भी हो रहा है ना। एक्चुअली हम लोग अगर उन लोग को जाके वोटिंग मांगने से, वोटिंग राइट मांगने से, वो एक अलग बात है। हम लोग मांगा नहीं है, वो लोग खुद डिसीजन लिया है, हाउस जो डिसीजन लिया है खास करके, और आउटगोइंग जो एग्जीक्यूटिव है वो लोग मिलके डिसीजन लिया था। तो ऐसे हो के हम लोग को ह्यूमिलेशन किया है, उसी का कारण तो हम लोग ये बार जो ANSU इलेक्शन में अगर हम लोग को ये चीज़ को अगर जो कॉन्स्टिट्यूशन रिव्यू में जो डिस्कशन हुआ है, जो प्रपोजल था, जो दस वोट का जो प्रपोजल को एग्री किया है, वो अगर उसको अगर वो रिड्रेस करके वो उसको दस राइट नहीं देने से हम लोग पार्टिसिपेट करने नहीं जा रहा है ये ANSU इलेक्शन में ना। और उसके साथ साथ और ये जो आपका आउटगोइंग प्रेसिडेंट जो है कि केयरटेकर प्रेसिडेंट जो है कि आ, हमारा DSU president Tadius Techi और जनरल सेक्रेटरी <clears throat> समसुन तिची तारा को वो जो एंटी दिया है ये इलेक्शन का ही चलते ही, तो कहीं ना कहीं ANSU कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है कि किसी भी DSU प्रेसिडेंट या फिर किसी भी Nyishi को एंटी देने का प्रोविजन नहीं है। तो इसको भी जैसे भी रिवोक करना है, तो ये हम लोग का मांग यही है। अगर कल तक बारह बजे तक समय दिया है, क्योंकि ये इसको हमारा जो AAPSU का जो फेडरल स्पीकर है आची मु जो हेडेड करके बहुत पहले से उन लोग को लेटर दिया है, कुछ रिप्लाई नहीं आया, कुछ भी मतलब वो लोग का तरफ से एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो उसी का हिसाब से तो हम लोग कल एक दिन का और समय देता है। और साथ ही साथ हम लोग ये डिसीजन किया है कि इस बार जो भी DSU member और AAPSU executive member, DSU executive member, अभी जब तक ये इशू को रिड्रेस नहीं करने से क्या है कि कल से वो लोग इलेक्शन कमेटी में कोई भी DSU executive हो या फिर कोई भी AAPSU का एग्जीक्यूटिव हो, विड्रॉ करना है इलेक्शन कमेटी से। आप पार्टिसिपेट करना है, किसी को सपोर्ट करना वो अलग बात है, लेकिन उधर कमेटी नहीं रह सकता है। अगर उन लोग विड्रॉ नहीं करने से उन लोग का ऊपर भी एक्शन लिया जाएगा, जैसे इन लोग का ऊपर ले रहा है, सेम केसेस उन लोग का ऊपर भी लागू होगा। तो ये है, तो उसके लिए हम जो जो हम लोग जो यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट का जितना भी जो प्रेसिडेंट जीएस है, हम लोग जो रिप्रेजेंटेटिव है, हम लोग सब मिलके दिया है। ये जो आपका क्रा दादी का प्रेसिडेंट, उसके बाद ये क्रा दादी का जीएस और कामले का प्रेसिडेंट जीएस और आपका अपाचू का प्रेसिडेंट और पके केसिंग का प्रेसिडेंट जीएस और ईस्ट कामेंग का प्रेसिडेंट जीएस और उसके बाद ये आपका केयी पान्योर का प्रेसिडेंट जीएस है, क्योंकि कुरुंग कुमे का अभी सस्पेंड किया गया है ना AAPSU जो, तो उसी के लिए है। तो ये हम वही आप लोग को वही बताना चाह रहा है कि आप लोग का तरफ से क्लियर करना चाह रहा है कि हम लोग क्यों कर रहा है, क्योंकि हम लोग को ये इलेक्शन से कोई then लेन भी नहीं रखता है कि इलेक्शन कैसे चलना, किसको सपोर्ट करना, कौन जीतेगा कौन हारेगा, उसे हम लोग को कुछ मैटर नहीं करता है। और हम लोग को इस किसको जिताना हराना वो भी हम लोग का कोई then लेन नहीं है। लेकिन यहाँ में बायलॉ को लेके हम लोग का साथ नाइंसाफ़ी किया गया है, क्योंकि हम लोग को इंसल्ट किया है। वो लोग खुद देता है, खुद हटाता है, क्योंकि हम लोग को एक मजाक बना के रखा है और इसमें हम लोग बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। और कल तक अगर रिड्रेस नहीं होता है तो हम लोग जो है ये ANSU इलेक्शन को हम लोग पार्टिसिपेट नहीं करेगा। और साथ ही साथ <clears throat> जितना भी ANSU का जो DSU का जो एग्जीक्यूटिव मेंबर है, बार बार बोल रहा है कि जो उधर कमेटी है, आप लोग तुरंत कल विड्रॉ करना चाहिए, नहीं तो आप लोग का ऊपर भी ये एक्शन जो लागू होगा। और उतना ही है आज के लिए, और सबको thank you.